अधूरा ज्ञान हमेशा कष्टकारक होता है, इसलिए दोस्तों यदि आप अच्छी जानकारी लेना चाहते हैं तो ये पूरा वीडियो देख लीजिएगा। आठ से दस मिनट की वीडियो में आपको हम वो ढेर सी जानकारी देंगे जो आपके लिए खास ज़रूरी है। ख़ास तौर से गेहूं की फसल यदि आपकी पचास दिन के ऊपर है और फिर भी उसकी ग्रोथ रुकी हुई है, विकास नहीं हो रहा है, पौधे में पीलापन है, तो इसको आप दूर करने के कौन से उपाय कर सकते हैं, कौन सी उर्वरक ले सकते हैं, कौन सी फफूंदनाशक दवा ले सकते हैं या कौन सी कीटनाशक ले सकते हैं, और क्या साथ में आपको मिला करके स्प्रे करने से काम चल जाएगा या अलग-अलग आपको स्प्रे करना पड़ेगा। तो ये पूरी जानकारी आपको एक ही वीडियो में मिलने वाली है, तो वीडियो पूरा देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, जिससे आप यदि इन चीज़ों का यूज करें तो आपको पूरा पूरा लाभ भी मिले और अच्छे से आप जो पैसा लगा रहे हैं वो वसूल भी हो जाए। नमस्कार दोस्तों, मैं सतीश, आप देख रहे हैं एग्री एडवाइज। पोषक तत्वों की कमी खासतौर पे जब बालियां निकलने की पहले की अवस्था, खासतौर से जब 50 दिन के ऊपर की गेहूं हो जाती है तो उस समय हमको अपने गेहूं में साफ-साफ नज़र आने लगती है। अब इसके साथ-साथ यदि मौसम ख़राब हो, ह्यूमिडिटी अधिक हो, तो ऐसे में पौधे की ग्रोथ और विकास रुक जाता है, क्योंकि धूप ना निकलने के कारण पौधे में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया सही ढंग से नहीं हो पाती है और जो भी हम पोषक तत्व देते हैं वो पौधे को आसानी से यानी अच्छी तरीके से नहीं मिल पाते हैं। उसके साथ-साथ जब ह्यूमिडिटी अधिक होती है और मौसम ख़राब होता है तो फफूंद जनित रोग भी फसल में लगना शुरू हो जाते हैं। तो ऐसी समस्याएं आने पर पौधे की ग्रोथ और विकास रुक जाता है। बाकी ये फार्मूला आप दूसरी फसलों के साथ भी यूज कर सकते हैं। वैसे मैं गेहूं पे इसलिए पूरा फोकस कर रहा हूं क्योंकि गेहूं में अक्सर ये समस्या बहुत से किसान भाइयों के खेत में देखने को मिली है। अब किसान भाइयों, सबसे पहले हम बात करते हैं यदि आपके गेहूं में पीलापन है या कोई फफूंद जनित रोग दिखाई पड़ता है तो इसके लिए आप कौन सी सस्ती और अच्छी दवा का यूज कर सकते हैं। मार्केट में बहुत से फफूंदनाशी दवाएं हैं जिनको आप यूज कर सकते हैं, लेकिन बहुत सी ऐसी दवाएं हैं जिनका खर्चा काफ़ी अधिक बढ़ जाता है और अधिक खर्चा होने पर हमारी कीमत ज़्यादा लग जाती है और पैदावार कम होती है, जिससे हमारा इतना कोई फ़ायदा नहीं फसल में उठा पाते हैं। तो जब आप के खेत में पीलेपन की कोई समस्या है या फफूंद जनित रोग लगा है तो आपको मैंकोजेब पचहत्तर प्रतिशत डब्ल्यू पी वाली यूज करना चाहिए, जो मार्केट में एम पैंतालीस नाम से मार्केट में आसानी से मिल जाती है। ख़ासतौर से जब ऐसी अवस्था हो कि लगातार बादल बन रहे हों, बदली छाई हो, ह्यूमिडिटी अधिक हो या अधिक नमी के कारण खेत में पीलापन हो गया हो या फफूंद जनित रोग भी दिखाई पड़ रहा हो, पीला रतुआ जैसी समस्या दिखाई पड़ रही, तो मैंकोजेब पचहत्तर प्रतिशत डब्ल्यू पी की आप स्प्रे कर सकते हैं, जिससे ऐसी समस्या दूर हो जाएगी। इसके अतिरिक्त आप दूसरी दवा भी यूज कर सकते हैं जो कार्बनडाजिम आती है, कार्बनडाजिम का भी आप यूज कर सकते हैं, इससे भी काफ़ी बेटर रिजल्ट मिल जाएंगी। दोनों दवाएं काफ़ी सस्ती मिल जाएंगी, तो आपको बहुत खर्चा की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इसकी डोज जो आपको लेनी है प्रतिपंप 30 से 40 ग्राम लेना है और 30 से 40 ग्राम का मतलब है कि एक एकड़ में आपको 300 ग्राम से लगा करके 400 ग्राम के बीच में खर्च करना पड़ेगा। कुल मिलाकर के एक एकड़ में लगभग तीन सौ रुपये के आसपास आपका खर्चा आने वाला है। तो आप यदि इसको दो बार स्प्रे कर देंगे तो जो भी समस्याएँ फफूंद जनित वाली होंगी या पी, पीलापन पौधे में है, ख़ासतौर से यदि ऐसी समस्या, ऐसी स्टेज है वातावरण में, तो आपकी ये समस्या आसानी से दूर हो जाएगी। अब इसके साथ आप चाहते हैं कि दूसरी आप उर्वरकें भी मिला पाएँ, जिससे बार-बार जो स्प्रे करने का खर्चा होता है वो भी बच जाए और आपकी समय की भी बचत हो, क्योंकि किसानों के पास बहुत से ऐसे काम रहते हैं कि अलग-अलग काम होने के कारण एक खेत में तो पूरा टाइम नहीं दे सकते हैं, फिर चाहे लेबर से काम करवाना पड़े या खुद से काम करना हो, या छोटा किसान हो या बड़ा किसान हो, समय सबके पास कम रहता है। तो आप ऐसी उर्वरकें हैं जिनको आप एक में भी मिला करके स्प्रे कर सकते हैं। दूसरी चीज़ दोस्तों यहाँ पर बता दें कि यदि आपके खेत में कोई कीट दिखाई पड़ता, माहू, जड़ माहू, ऐसे कोई कीट दिखाई पड़ते हैं, तो इसके साथ यानी इस दवा के साथ आप क्लोरोपाइरीफास 20% वाली या 50% वाली भी मिला करके दे सकते हैं, या थायोमेथाक्सम 25% वाली भी आप मिला करके दे सकते हैं। आसानी से इसको मिला करके दिया जा सकता है, किसी तरह का कोई भी नुकसान आपको नहीं होगा। अब कुछ उर्वरकें हैं, उनके बारे में दोस्तों बात करते हैं, उसके बाद बात करेंगे क्या आप इसके साथ में मिला करके दे पाएंगे या नहीं दे पाएंगे। तो ऐसे समय पर दोस्तों एक समस्या आती है जो पोषक तत्वों की है, वो कमी हो जाती है जब खासतौर से 50 दिन के ऊपर का गेहूं आपका हो चुका होता है और पोषक तत्वों की यदि आप पूर्ति नहीं करते हैं तो आपके गेहूं का विकास रुक जाएगा, ग्रोथ रुक जाएगी और पौधा कमज़ोर हो जाएगा, जिससे पैदावार घट जाएगी। तो तीन चार उपाय हैं, तीन चार उर्वरकें हैं, तीन चार उर्वरकों में से जो भी उर्वरक आप यूज करना चाहें वो यूज कर सकते हैं। ये बिल्कुल नए फार्मूले पर आधारित उर्वरकें हैं जो आपकी गेहूं की फसल को ध्यान में रख करके बनाई गई हैं, तो इनको आप आसानी से यूज करें, दूसरी उर्वरकों के चक्कर में ना पड़े, नहीं तो खर्चा भी आपका ज़्यादा होगा और रिजल्ट भी इतना अच्छा नहीं मिलेगा। एक चीज़ दोस्तों यहाँ पर बता दें, यदि आप दानेदार उर्वरक को लेना चाहते हैं तो इस टाइम पर आप दस छब्बीस छब्बीस जो NPK आती है उसको आप ले सकते हैं और एक एकड़ में 50 किलोग्राम मात्रा आपको इसकी देनी पड़ेगी। जब सिंचाई कर लें, सिंचाई करने के तुरंत पहले या तुरंत बाद आपको डाल देनी है। तो दस छब्बीस छब्बीस देने पर इस टाइम पर जो थोड़ी बहुत नाइट्रोजन की आवश्यकता पौधे को होती है वो भी आप पूरा कर पाएंगे और फास्फोरस और पोटास जो पौधे को इस टाइम पर सबसे अधिक आवश्यकता होती है वो भी पूरी हो जाएगी। यदि आप दानेदार उर्वरक को नहीं देना चाहते हैं और चाहते हैं कि आप घुलनशील उर्वरकों का यूज करें तो इसकी जगह पर आप घुलनशील उर्वरकें भी यूज कर सकते हैं। हाँ, घुलनशील उर्वरकें आप देंगे तो दानेदार उर्वरक की अपेक्षा काफ़ी कम खर्चे में आपका काम चल जाएगा। इसके लिए जो उर्वरक हैं वो एन पी के तेरह चालीस तेरह आप ले सकते हैं। एन पी के तेरह चालीस तेरह की पचहत्तर ग्राम मात्रा प्रति पंप आप मिला करके स्प्रे कर सकते हैं, या फिर आप एक एकड़ की बात करें तो एक किलोग्राम मात्रा का स्प्रे कर सकते हैं। यदि आप इसका स्प्रे नहीं करना चाहते हैं तो दूसरी उर्वरक है दस छब्बीस छब्बीस। दोस्तों ये दानेदार नहीं, ये घुलनशील उर्वरक है और दस छब्बीस छब्बीस घुलनशील जो उर्वरक है इसकी भी आप पचहत्तर ग्राम मात्रा प्रति पंप मिला करके या एक किलोग्राम मात्रा को लेकर के एक एकड़ में स्प्रे कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त आठ पच्चीस पच्चीस भी उर्वरक आपको आसानी से मिल जाएगी और इसका भी आप स्प्रे कर सकते हैं। स्प्रे की डोज जो रखनी है वो भी पचहत्तर ग्राम रखनी है, यानी एक एकड़ में आपको एक किलोग्राम मात्रा रखनी है। अब जो तेरह चालीस तेरह उर्वरक है ये लें या फिर दस छब्बीस छब्बीस उर्वरक लें या आठ पच्चीस पच्चीस, कोई भी उर्वरक एक ही लें, तीनों को लेने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि तीनों में लगभग सभी पोषक तत्व उसी हिसाब से बनाए गए हैं जो पौधे को आवश्यक इस टाइम पर होते हैं। तो आप इनको लेकर के और इसको आप मैंकोजेब या कार्बनडाजिम दोनों में मिला करके स्प्रे कर सकते हैं। दोनों आसानी से एक दूसरे में मिलाए जा सकते हैं और साथ में कीटनाशक भी मिला सकते हैं। जो टाइम और पैसे का खर्चा है वो भी आपका बच जाएगा और बहुत अच्छे रिजल्ट आएंगे। यानी इस टाइम पर यदि आपके खेत में ऐसी कोई समस्या है, गेहूं में पीलापन हुआ है, पोषक तत्वों की कमी है, तो वो सब दूर हो जाएगी। लेकिन इसके साथ दोस्तों आप जिंक नहीं मिला सकते हैं, बाकी सल्फर चाहें तो सल्फर आप मिला करके स्प्रे सक-, कर सकते हैं। किसान भाइयों, वैसे तो ये उर्वरक आपको अपने मार्केट में आसानी से मिल जाएंगी, लेकिन फिर भी यदि बहुत से किसान भाइयों की समस्या रहती है कि आपके क्षेत्र में नहीं यदि उर्वरक मिल पा रही हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैं इन सभी उर्वरकों का लिंक दे रहा हूं, आप वहां से खरीद करके आसानी से अपने गेहूं की फसल में स्प्रे कर सकते हैं। स्प्रे का थोड़ा टाइम बता दें दोस्तों, दोपहर में स्प्रे करें जब धूप खिली हो और 10 से 12 घंटे ऐसा समय हो कि जब बारिश ना हो, तभी आप इसका अच्छा रिजल्ट ले सकते हैं। इसके साथ साथ एक चीज़ और दोस्तों अंत में बताना चाहेंगे, 50 दिन के ऊपर की गेहूं से लगा करके और बालियां निकलने तक आप इन उर्वरकों को अपनी गेहूं की फसल में स्प्रे कर सकते हैं और आपको इस स्टेज तक स्प्रे करने पर अच्छे परिणाम मिल जाएंगे, क्योंकि इस स्टेज तक आपके गेहूं में इन सभी पोषक तत्वों की एक संतुलित मात्रा की आवश्यकता होती है, जो संतुलित मात्रा को ध्यान में रख करके ये उर्वरक तैयार की गई है, तो आसानी से इन उर्वरकों का स्प्रे करके लाभ लिया जा सकता था।